हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। देखिए, एक नई कुंडली अध्ययन के लिए आई है, ये कमेंट बॉक्स में आई थी, इसका अध्ययन करेंगे। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने जन्म कुंडली का अध्ययन कराना चाहते हैं तो डेट ऑफ बर्थ पहले और स्थान जरूर डालिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स, जिससे आपको पता चल सके कि आपकी कुंडली का अध्ययन हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, ये Dhanu lagn की कुंडली है और Dhanu lagn के जो स्वामी होते हैं गुरु बनते हैं, जो कि बारहवें भाव में चले गए हैं। तो इस प्रकार से जब भी लग्नेश जो है बारहवें भाव में चला जाता है तो ये अवयोग कहलाता है और संघर्ष की स्थिति जो है बढ़ जाती है कुंडली में। जब भी लग्नेश इस तरह से बारहवें घर में चला जाता है तो संघर्ष की स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। व्यक्ति कोई भी चीज़ जो है अपनी लाइफ में आसानी से नहीं प्राप्त कर पाता है, ऐसी स्थिति हो जाती है। तो यहाँ पर माइनस पॉइंट बन गया है इस प्रकार से जब भी लग्नेश बारहवें घर में जाता है तो। दूसरा Dhanu lagn जो होता है अग्नि तत्व लगन होता है और देखिए चंद्रमा जहाँ बैठते हैं वो आपकी चंद्र राशि हो जाती है। तो आपकी राशि जो है मकर है और मकर राशि के स्वामी जो होते हैं शनि होते हैं और ये इस प्रकार से आपकी मकर राशि है। और मकर राशि के व्यक्ति जो है धीर गंभीर होते हैं और शांत रहना पसंद करते हैं, ज़्यादा घुलना मिलना किसी से पसंद नहीं करते हैं। मकर राशि के व्यक्ति ऐसे होते हैं। और Dhanu lagn के व्यक्ति जो है, क्योंकि फ्रेंड्स फिफ्टी परसेंट आप पर चंद्र राशि का प्रभाव होता है और फिफ्टी परसेंट आप पर लगन का प्रभाव होता है। तो लग, Dhanu lagn के व्यक्ति जो है सत्य बोलते हैं और सत्य बोलने वाले होते हैं, इसलिए अपनी सत्यवाणी से निरंतर ही अपने शत्रु भी बना लेते हैं, मुंहफट होते हैं। तो और दूसरा छल कपट नहीं करते हैं, किसी से ईमानदार होते हैं, काफ़ी अच्छे व्यक्तित्व इनका होता है और अपने काम के प्रति जो है समर्पित रहते हैं, लगन से अपने कार्य को करते हैं और पूरी मेहनत से अपने कार्य को जी जान लगाकर ये करते हैं। इस प्रकार का इनका व्यक्तित्व होता है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, धन भाव में चंद्रमा का बैठना और चंद्रमा जहाँ पर बैठे हैं शनि की राशि में बैठे हुए हैं और शनि जो है तात्कालिक मित्रता में भी है। तो इस प्रकार से चंद्रमा यहाँ आय की स्थिति, यहाँ से आपके धन का विचार किया जाता है तो यहाँ पर ठीक स्थिति है चंद्रमा का बैठना। और दूसरा देखिए अपनी अपनी ही दृष्टि जो है सातवें दृष्टि जो है अष्टम भाव पर डालेंगे, यहाँ से भी आपकी पैतृक संपत्ति वगैरह का विचार किया जाता है। और दूसरा यहाँ से आपके गुप्त रोगों का विचार भी किया जाता है तो किया जाता है। तो इस प्रकार से आपको ठंड के रोग, शीत, कफ आदि होने की संभावना यहाँ पर बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार की रोग जो है चंद्रमा दे देते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए मंगल और राहु की युति, ये अंगारक योग कहलाता है ज्योतिष में। और इस तरह का योग जब बनता है व्यक्ति तो काफ़ी चतुर हो जाता है, टेक्निकल माइंडेड होता है और अपने कार्य को कैसे करवाना है या निकालना है किसी दूसरे व्यक्ति से, किसी प्रकार से जुगा जुगाड़बाजी जो है बहुत ही तेज दिमाग ऐसे व्यक्तियों का होता है, किसी भी प्रकार से अपना कार्य जो है निकाल लेते हैं। इस प्रकार से काफ़ी चतुराई व्यक्ति में आ जाती है जब भी मंगल और राहु की युति होती है फ्रेंड्स। तो और दूसरा थोड़ा निजी स्वार्थी स्वार्थी भी कह सकते हैं आप, थोड़ा स्वार्थी भी होते हैं इस प्रकार से मंगल और राहु की युति वाले व्यक्ति। और दूसरा लाभ भाव में में बैठे हुए हैं क्योंकि यहाँ से आपकी आय का विचार किया जाता है। तो यहाँ से धन की स्थिति के लिए श्रेष्ठ स्थिति है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर जब भी कोई भी ग्रह बैठता है लाभ भाव में तो हमेशा ही आपको धन की प्राप्ति होती है। तो यहाँ इस भाव में ग्रहों का जितने भी ग्रह होते हैं अच्छा ही प्रभाव देते हैं फ्रेंड्स। तो ये यहाँ पर मंगल और राहु का बैठना बहुत ही अच्छी स्थिति। वैसे भी मंगल यहाँ देखिए पंचम भाव के स्वामी बनकर आय भाव में बैठे हैं तो इस प्रकार व्यक्ति अपने ज्ञान ज्ञान से, अपनी शिक्षा से धन जो है कमाता है। इस प्रकार से ये पंचम भाव का स्वामी का लाभ भाव में बैठना व्यक्ति धन के लिए कभी भी अपनी लाइफ में परेशान नहीं होता है। तो धन की स्थिति यहाँ पे बहुत अच्छी फ्रेंड्स बनी हुई है। और दूसरा दूसरा शुक्र जो है देखिए भावपति जो बनते हैं शुक्र बनते हैं, शुक्र भाग्य भाव में बैठे हुए हैं तो इस प्रकार से तात्कालिक मित्रता भी है मंगल मंगल की शुक्र के साथ, तो यहाँ पर श्रेष्ठ परिणाम देंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए शुक्र जो है भाग्य भाव में बैठे हुए हैं, लेकिन देखिए छठे भाव के स्वामी भी बनते हैं, तो इस प्रकार से व्यक्ति के पास निरंतर जो है परेशानियाँ भी बढ़ चढ़कर आती रहती है लाइफ में, क्योंकि छठे भाव का स्वामी जो है देखिए भाग्य भाव में बैठता है तो इस प्रकार भाग्य के में कमी करता है, क्योंकि त्रिक भाव का स्वामी जब खराब भाव का स्वामी जब भाग्य भाव में आकर बैठता है तो परेशानियों को भी बढ़ा देता है व्यक्ति की। तो इस प्रकार से यहाँ से थोड़ा माइनस पॉइंट है शुक्र का, क्योंकि त्रिक भाव के स्वामी बनते हैं, इसलिए फ्रेंड्स तो यहाँ पर परेशानी निरंतर नई कोई ना कोई व्यक्ति के सामने बहुत ज़्यादा परेशानी खड़ी रहती हैं। और दूसरा शुक्र शुक्र जो है गुप्त रोग भी देते हैं, तो इस प्रकार से स्वास्थ्य में कमी की परेशानी भी यहाँ पे शुक्र दे देंगे व्यक्ति। इस प्रकार से शुक्र का यहाँ प्रभाव जो है थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी रहेगा, कि वैसे तो भाग्य भाव में होना अच्छी बात होती है, लेकिन यहाँ त्रिक भाव के स्वामी बनते हैं तो इस प्रकार से फिफ्टी परसेंट जो है शुक्र का प्रभाव अच्छा नहीं होगा और फिफ्टी परसेंट परेशानी वाला रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स सप्तम भाव देख लेते हैं, यहाँ से आपके विवाह का विचार किया जाता है और व्यापार का विचार भी किया जाता है। तो यहाँ के स्वामी बुध बनते हैं। बुध देखिए दसम भाव में बैठे हुए हैं, बहुत अच्छी स्थिति में अपनी ही राशि में बैठे हुए हैं। तो इस प्रकार से बुध का व्यापार भाव का स्वामी जब विक्रम भाव में बैठता है तो बहुत अच्छी स्थिति हो जाती है। व्यक्ति जो है निरंतर कर्म करता है और करता है और धन के, धन को प्राप्त करता है, तो धन की स्थिति बहुत अच्छी। और दूसरा आप अगर आप जॉब करते हैं तो उसमें भी सफलता मिलेगी आपको, लेकिन आपको सलाह रहेगी क्योंकि व्यापार भाव के स्वामी जो बुध बनते हैं और बुध वैसे भी दसम भाव में बैठे हुए हैं अपनी ही राशि में, तो जॉब के साथ साथ आपको जो है कोई व्यापार भी ज़रूर करते, करना चाहिए फ्रेंड्स, शुरू कर लेना चाहिए, जिससे आपको व्यापार का लाभ भी मिले, क्योंकि आपका व्यापार जो है बहुत अच्छी अच्छी और तेज़ गति से आगे बढ़ेगा। व्यापार में आपको लाभ हो, होने की संभावना यहाँ पर पूरी बनी रहेगी। तो इस प्रकार से जॉब के साथ साथ आप व्यापार भी कर सकते हैं, जो कर सकते हैं। देखिए वैसे तो शुक्र जो है भाग्य भाव में बैठे हुए हैं और मंगल भी बैठे हुए हैं तो इस प्रकार से आप अपनी वाणी से संबंधित भी कार्य कर सकते हैं, क्योंकि पंचम भाव के स्वामी मंगल बनते हैं तो और बुध देखे वाणी के कारक होते हैं तो आप मैनेजमेंट वगैरह इस प्रकार की मार्केटिंग के जॉब आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। और दूसरा देखिए राहु और केतु का संबंध भी बन रहा है पंचम भाव से और लाभ भाव से। और दूसरा देखिए बुध भी बैठे हुए हैं यहाँ पर दसम भाव में। तो इस प्रकार से आप मंगल का संबंध भी जब भी पंचम भाव से बनता है तो कहीं ना कहीं शेयर मार्केट में भी थोड़ा बहुत आप निवेश कर सकते हैं, वहाँ से भी आपको फ़ायदा रहने की संभावना रहेगी फ्रेंड्स। और दूसरा फ्रेंड्स, जब भी लग्नेश जो बारहवें घर में चला जाता है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को जो है घर से दूर जाकर जितना काम करते हैं, जॉब करते हैं, किसी प्रकार से घर से अपने दूर रहते हैं तो ज़्यादा सफलता मिलती है। अपने जन्म स्थान जो होता है उनको वो छोड़ देना चाहिए और कहीं दूसरे जगह पर जाकर अपना कार्य करना चाहिए। वहाँ तरक्की जो है व्यक्ति की ज़्यादा होने की संभावना रहती है। इसी क्योंकि ये अवयोग बना हुआ है तो इसका लाभ इस प्रकार से व्यक्ति ले सकता है कि अपनी जन्म स्थान को छोड़ देना चाहिए तो ज़्यादा व्यक्ति जो है तरक्की कर पाता है फ्रेंड्स। अब विवाह के लिए देख लेते हैं फ्रेंड्स, वैसे भी प्रश्न भी विवाह के लिए था तो और दूसरा देखिए, अब विवाह के स्वामी जो बनते हैं यहाँ पर नंबर तीन लिखा होता है तो बुध बनते हैं। बुध की स्थिति तो यहाँ पर अच्छी है, लेकिन बुध विवाह के लिए गुरु को देखा जाता है। लड़की की कुंडली है तो गुरु जो है बारहवें घर में चले गए हैं तो इस प्रकार से गुरु जब भी बारहवें घर में चला जाता है तो परेशानियाँ विवाह के लिए बढ़ जाती हैं। काफ़ी विलम्ब से विवाह होता है और काफ़ी परेशानियाँ भी आती हैं। इस प्रकार से गुरु का बारहवें घर में जाना, क्योंकि विवाह के कारक बनते हैं गुरु, और दूसरा पुरुष के लिए पति का कारक जो होता है शुक्र बनते हैं। देखिए कहीं ना कहीं शत्रु भाव के स्वामी बनते हैं यहाँ पर। शत्रु भाव के स्वामी का भाग्य भाव में बैठना और त्रिक भाव के स्वामी बनते हैं तो इस प्रकार से यहाँ पर थोड़ा सा माइनस पॉइंट है। त्रिक भाव के स्वामी हैं शुक्र, शत्रु शत्रु बनते हैं तो और दूसरा देखिए शुक्र पर जो है शनि की दृष्टि भी पड़ रही है फ्रेंड्स, एक दो एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो इस प्रकार से शनि की दृष्टि जब भी शुक्र पर पड़ती है विवाह जो है काफ़ी विलंब और देर से होता है और काफ़ी परेशानियों के बाद होता है। और देखिए सूर्य और शनि सूर्य और शुक्र दोनों पर ही शनि की दृष्टि, तो इस प्रकार से शनि की दृष्टि जब भी सूर्य पर पड़ती है और शुक्र पर भी पड़ती है, शुक्र विवाह के लिए विलंब का कारण यहाँ पर बना हुआ है। और दूसरा सूर्य पर शनि की दृष्टि का पड़ना तो कहीं ना कहीं मान सम्मान में कमी ये दिलाता है और दूसरा हड्डियों में दर्द वगैरह की शिकायत भी बनी रहती है। तो इस प्रकार से इस जो देखिए कितनी अच्छी स्थिति यहाँ पर बनी हुई थी सूर्य के भाग्य भाव में बैठना, लेकिन शनि की दृष्टि यहाँ फिफ्टी परसेंट जो है राजयोग जो होता है खत्म फिफ्टी परसेंट कम कर देता है। ये शनि की दृष्टि जो है काफ़ी खतरनाक होती है फ्रेंड्स। तो देखिए फिफ्टी परसेंट यहाँ पर प्रभाव अपना शनि की दृष्टि दिखाएगी। और देखिए अभी तक व्यक्ति अभी तक जो है लड़की का विवाह भी नहीं हो पाया है और काफ़ी परेशानियाँ जो है विवाह के लिए आ रही हैं, क्योंकि शनि की दृष्टि का प्रभाव यहाँ पर बना हुआ है। और दूसरा गुरु भी जो है बारहवें घर पे चले गए हैं, विवाह का कारक होता है। देखिए भावपति भी जो मंगल बनते हैं तो वो भी बारहवें घर के स्वामी बनकर लाभ भाव में बैठे हुए हैं, लेकिन बनते बारहवें घर का स्वामी है मंगल, तो इस प्रकार से व्यापति बन गए हैं मंगल भी, तो कहीं ना कहीं विवाह के लिए काफ़ी परेशानी की स्थिति कुंडली में बनी हुई है फ्रेंड्स। और दूसरा आपकी राशि भी मकर बनती है, तो कहीं ना कहीं जब भी राशि का सब प्रभाव भी लगन पर आता है तो राशि मकर होने के कारण भी आपका विवाह जो है अभी तक नहीं हो पा रहा है। इस प्रकार से काफ़ी परेशानी बढ़ी हुई है। अब देखिए नवमांश कुंडली में भी कुछ ग्रहों ने परिस्थितियाँ बदली है। फ्रेंड्स मैं आपको दिखाती हूँ, नवमांश कुंडली है ये। तो देखिए शनि बुध की युति जो है लगन में ही बन गई है और ये शनि बुध की युति जब भी लगन में बनती है तो कहीं भी कहीं भी बने शनि बुध की युति जो है शनि लगन में बनने से देखिए सारे काम विलंब होते हैं व्यक्ति के। शनि का जब भी सप्तम दृष्टि जो है देखिए विवाह पर के घर पर पड़ती है तो कहीं ना कहीं विवाह बहुत ही विलंब हो जाता है और मतभेद परेशानी की स्थिति भी बनती है, पाप ग्रह का संबंध बनता है। और दूसरा देखिए शनि बुध की युति जो है फ्रेंड्स दोनों की दृष्टि का प्रभाव सप्तम पे पड़ेगा तो ज्योतिष में अच्छी नहीं मानी जाती है। वैवाहिक वैवाहिक सुख के लिए विवाह सुख में ये परेशानी का कारण बनती है, बाधा परेशानी उत्पन्न करती है, चाहे स्त्री हो या पुरुष, दोनों के लिए शनि बुध की युति अच्छी नहीं मानी गई है वैवाहिक सुख के लिए। तो ये परेशानी की स्थिति भी यहाँ पर फ्रेंड्स बनी हुई है जो कि ठीक नहीं है कुंडली में। इस प्रकार से काफ़ी परेशानी की स्थिति यहाँ विवाह के लिए दिखाई दे रही है। और दूसरा देखिए नवमांश नवमांश में जो है गुरु शुक्र राहु मंगल जो है सारे छठे भाव में आ गए, शत्रु शत्रु भाव में आ गए। यहाँ से शत्रु रोग और ऋण का विचार यहाँ से किया जाता है। तो इस प्रकार से गुरु भी जो है पाप कर्तरी योग में यहाँ पर पाप ग्रहों के साथ राहु मंगल के साथ फंसे हुए हैं। तो जिस प्रकार से गुरु भी श्रेष्ठ परिणाम देने के नहीं दे पा रहे हैं फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से बाधा परेशानी की स्थिति बनी हुई है। तो उपाय के लिए फ्रेंड्स लड़की को जो है निरंतर मंदिर में जाना चाहिए और वीरवार के व्रत करने चाहिए। इस प्रकार से सूर्य को अर्घ देना चाहिए देना चाहिए जिससे सूर्य का भी प्रभाव मिले, क्योंकि शनि की दृष्टि पड़ रही है। और हनुमान चालीसा का पाठ भी करते रहना चाहिए जिससे आपकी परेशानी जो है थोड़ी कम हो सके। और हल्दी एक हल्दी नहीं सॉरी चुटकी हल्दी पानी में डालकर अगर स्नान करते हैं तो इससे भी गुरु को मजबूती मिलती है। तो इस प्रकार छोटे छोटे उपाय करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा फ्रेंड्स। Thank you friends.